सब्सक्राइब बहुत अच्छा बोला आपने हम भी बोलने वाले थे कि आज गुड़ी पाडवा है और नवरातरी की शुरुवात है तो शुप काम करके बहुत अच्छा लगा है इतनी जदा शांती मिल रही इतना मज़ा आ रहा है आप लोग चले जाओगे हम तो भई घेले करेंगे इनके साथ और थैंक्यू सो मच हर्ष कि जब भी मैं ऐसा कुछ करने का बोलती हूं तो तुरंद बान जाते हैं हमारी देखो ये मीडिया वाली प्यारी सी होट सी लड़की इनसे डर रही है कुछ नहीं करेंगे थोड़ा खाएंगे बस यह हमको दे आइडिया था बार्तिक एक्चली और मुझे पार कुछ जादा पता नीन बारतें बद संडेओ कहीं जाना है तो फिर बारति में डीटेल दी कि यह है यहां जाना है। मैं भी बड़गा एक्साइटेट हो गया है जानवर बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि ये दुनिया उनकी भी है हमा कि जब भी हमें टाइम मिले तो नहीं कह सकते के हर अफते ही जब भी एक दू महिने के बार टाइम मिले हम आते रहेंगे और इनकी सेवा के लिए तो हम वैसे भी सब भिजवाते ही रहेंगे और यार बड़ा अच्छा लग रहा है आप लोग दान करके आते हो मंदिरों में यह इंसे अच्छा इनको दे दो कि यह तो मांगते भी नियों रहें यह इनको बचारे इतने सारे लोग जब बिमार हो जाते हैं चोड़ जाते हैं तो बहुत बूरी बात है यार मतलब सुख के समय वो आपकी इतनी सिवा करते हैं आपके घर की रक्षा करते हैं और जब उनकी क मारे ठीजे में हैं आप आपने बच्कों को लेका यहां पर मस्ति कीजिएestens कैफे भी खुलने वाला है तो आप यह पे कॉफी है उनसे प्यृार भी कर सकते गिंद। बहुत सारी चीजें ऐसे प्लीज रिक्वेस्ट है कि एक बार यहां पर आईये, इतना प्यार मिलेगा आपको कि आप कहेंगे कि हर महीने हम यहां प्याप आए अच्छा बिल्कुल बहुत सच बात है क्योंकि हमारे घर में भी है और हमको पता है और मैं तो कहती हूँ यह कि ले जाओ अमारे घर में तो सबसे घरी चीज इस इंजियो के क्या लगी आपको? कि मुझे यह कि इतने यंगस्टर्य यहां पर किस सेवा कर रहे हैं और मतलब आप चितने भी यह अपर इनकी ए ऐलप करने वाले या मैं बोलूंगी कि सेवा करने इवाले बोलेंगे यंग है लड़के लड़कियां है वरना आज कल के लड़के लड़कियां चले कोफी पीने चलते हैं यह हाँ चलते हैं मौल जाते लेकिन यह आथ संडे की दिन भी यहां पर है सो बहुत मेरी तरफ से सबको गौड ब्लैस और बस घर्ष आप क्य बहुत बुरी बात है कि आप जब तक अच्छे प्यारे लगते हैं आप उनको घर में रखते हो पालते हो लेकिन जब वो थोड़े बीमार हो जाते हैं या नहीं संबलते हैं आप छोड़ देते हो सो ये बहुत गलत बात है मेरी नजर में आपको अगर पैट घर में पालना है तो कभी भी शौफ के लिए मत पाली है क्योंकि वो जो फैंसी ब्रीड्स होती है क्यूट क्यूट होते हैं तो आप रख लेते हो चोटे होते ना क्यूट होते हैं यहाँ लेकिन उनकी एज के बाद वह तो थोड़ों शांत हो जाते हैं तब उनको अटेंशन चाहिए तब आप उनको आपका प्यार चाहिए आपका एटेंशन चाहिए ताकि वह अपनी जिंदगी अच्छे से पिता सके बड़ आप तब वह करते नहीं हो बहुत बुरा लगता है तो मैं सबसे यह कहना चाता हमारे गर में भी क्यूट वाला फैंसी वाला है बट वो हमने उसकी ममा उसकी ममा की दैतों जब बच्चे हुए थे तो हमने ले लिया था तब तो वो क्या करें लेकिन बहुत जाद यह बड़े प्यार होते मतलब मेरी शादी हो गई है और मैं कम से कम पांच साल से उसके साथ जब मैंने लिया था अर्शने की उफ्ट किया था लिकिन आज भी वो जब अहर शाता है घर में वो सब भूल जाता है सिर्फ उसको हर्ष चाहिए जैसे मुझे है अज़ फार्टी क्या गश्ले का ही है इन लाउप के लिए थे इन को क्या चाहिए और ने बोला राइस चाहि लो बिस्किट कितने है तो उसने बोला इतने पांच शेजों मैं कर ले लो सारे फिर मेरे बास और अर्श के पास थोड़ा सा टाइम था तो हमने बोला कि चलो पैडिग्री पी ले ले लते हैं पैडिग्री ली फिर उनके लिए टावल्स लिए कटोरे लिए जिसमें वो पा स्प्रे फ्रेग्नेंस के लिए इनके वाली में बहुत मैंने बहुत सोचा हुआ है मैं एक्स चाम जब आओंगी तो जैसे हर्श से कुश्वू आती है इनसे भी आएगी अना हर्श आपको बिल्लियां बहुत पासे है तो तो उमने फिर हाथी से शादी क्यों कि नहीं मैं ए नहीं थे इनके हुए कोटा था मेरे बास कुछ चोवड़ा थी सो मैं उसाइटी में हानÁG जी, मैंट एक बिल्ली हमने पाली ती फिर वो प्रेग्नेंट थी फिर उसना चार बच्चे दी ए इसके बच्चे परा वन्छ था हमारे पास तो मैंने बहुत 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 तो अच्छी लगती है मतलब मुझे भी पैट्स बहुत पसंद है और हर्ष को भी बहुत पसंद है आएगी भारती अब अब कुल अब यह रख और मेरे भाई है वह मेरे टीचर जिनसे मैंने सीका है और कॉलज में मैंने बोला कि मुझे टीचर भी रहे है यूथ वेस्टिवल में तो अल्डबैस कपिल भाई आपका ये शो जो आ रहा है कपिल शर्मा फैमिली टैम ना जैसे द तो एक फिल्म का डालेग है ना कि जभी शेयर एक कदम पीछे जाता है तो वो जम्प करने के लिए तो ये उनका जम्प है, All the best भाई, Love you अच्छा, किसले बाद के तरह है इस बाद आप शो में नज़र आने वाली है? अब भी तो बिल्कुल नहीं और भीच में कभी एक आदे अपिसोड के लिए अगर जरूर पड़ेगी तो जरूर जाओंगी क्योंकि अभी मैं और हर्ष आपने ही प्रजेक्ट में लगे हुए है सो हम भी आपको बहुत जल्दी गुद निउस देंगे बेभी वाली नी कुछ प्रजेक्ट वाली सो लगे हुए है वस आप सब की दुआए चाहिए प्यार चाहिए एक बार फिर से तू मैसे बैठना है लेकर जब हम नए प्रजेक्ट के साथ आएंगे अच्छ लास्ट लेक्ट वाली या फिर इंटरनेट वाली नहीं हुए मैं इंस्टाग्र पे अपने ही फोटो डालती रहती हुए हर्ष बहुत ज़दा पेपर वेपर न्यूस बहुत पढ़ते है तो हर्ष ने मुझे बताया तो यह बहुत मतलब दुख की बात है इतने तो इतने टाइम तक वर्ल्ड को एंटर्टेन किया है तो आइटों तिंक सो कि उन्हें कोई भी प्रॉब्लम होगी बहुत सारी फिल्में देखेंगे इरफान जी अप जल्दी जल्दी ठीक हो जाओ और मुझे अपने साथ अपने साथ अपनी फिल्म में लो हर्ष लिख लि है विंदास लाइव रही है हमारी शादी यह वो तो जल्दी जो नय प्रोजेक्टर है उनके बारे में भी बताएंगे सो जितने भी लोग हम को देख रहें उन सब को हैपी गुडी पाडवा और हैपी नवरातरी और हश लब यू यह अच्छा ठीक चलो देखते तुमारा हुआ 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 है